ये देखिए फ्रेंड्स, आज मेरे घर पे क्या बन रहा है bengali fish curry, जो कि मेरे घर पे सबको बहुत पसंद है। ये गर्मा गर्म राइस के साथ खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। नमस्ते, Tumpa Ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ टुम्पा। आज मैं आप लोगों को bengali fish curry recipe दिखाऊंगी, जिसका नाम है टैंगरा माछेर झाल। आप लोग मेरे recipe को end तक देखिए, अच्छे लगे मेरे channel को like, share and subscribe कर दीजिए। तो चलिए देखते कैसे बनाते हैं। Tangra fish curry बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम टैंगरा फिश लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, ये फ़िश को बंगाली में टैंगरा फिश बोलते हैं। ये खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए मैंने इसको अच्छे से साफ़ करके धो के रखा। सबसे पहले इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। अभी हाथ से नमक हल्दी को अच्छे से फ़िश के साथ लगा देते हैं। ये देखिए अच्छे से लगा दिया। अभी इसको साइड में रख देते हैं। चलिए अभी फ़िश के लिए मसाला रेडी करते। तो मैंने एक ग्राइंडर लिया, इसके अंदर डाल देते हैं थोड़ा सा अदरक, पाँच छः कली लहसुन, एक मीडियम साइज़ का प्याज, छः सात हरी मिर्च, तीन चार सूखा मिर्च, एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच तक साबुत धनिया, चार छोटे इलायची, थोड़ा सा दालचीनी और थोड़ा सा पानी डाल देते। अभी ढक्कन लगा के मसाला को अच्छे से ग्राइंड कर लेते। ये देखिए मसाला रेडी हो गए। चलिए अभी fish curry बना लेते हैं। तो मैंने गैस को ऑन किया, फ्लेम को मीडियम में रखते हैं। चूल्हा के ऊपर एक कढ़ाई रख देते हैं। कढ़ाई में पचास साठ एम एल तक सरसों का ऑयल डाल देते हैं। आपको सरसों का ऑयल पसंद नहीं है तो आप दूसरा ऑयल भी डाल सकते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो गए। अभी ये जो फिश है ये ऑयल में डाल देते हैं और इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। सारे फिश को हम एक साथ नहीं, दो बार में फ्राई कर लेंगे। थोड़ा टाइम ऑयल के साथ सेट होने देते हैं। इसके बाद हम फिश को पलट देंगे। तो अभी धीरे धीरे फिश को पलट देते हैं। ऐसे उलट पलट के फिश का दोनों तरफ अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए फिश का दोनों तरफ अच्छे से फ्राई हो गए। अभी फिश को हम सेम प्लेट में निकाल लेते हैं।
सेम ऑयल में ऐसे करके बाकी सारे फिश को भी फ्राई कर लेते हैं। ये भी फ्राई हो गए, इसको भी हम प्लेट पे निकाल लेते हैं। अभी बचा हुआ थोड़ा सा ऑयल कढ़ाई में डाल देते हैं। इसके अंदर डाल देते दो तीन तेज पत्ता और थोड़ा सा साबुत जीरा। जीरा तेज पत्ता को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए फ्राई करके हो गए। अभी कढ़ाई में डाल देते ये पिसा हुआ मसाला को। जार में थोड़ा सा पानी लेके ये मसाला में डाल देते। देखिए मैंने एक मीडियम साइज टोमेटो लेके लंबा और पतला करके काट के रखा था, ये भी मसाला में डाल देते। साथ में डाल देते स्वाद अनुसार नमक और आधे चम्मच तक हल्दी पाउडर। अभी मसाला को अच्छे से भून लेते। मुझे तो घर का बना हुआ मसाला पसंद है, इसलिए मैंने घर का मसाला डाला। आप चाहे तो इसमें जीरा पाउडर, धनिया पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मसाला अच्छे से भून के हो गए, टमाटो भी सॉफ्ट हो गए। अभी कढ़ाई में डाल देते बड़े एक कप पानी। मसाला को पानी के साथ अच्छे से मिला देते। अभी एक ढक्कन से ढक के ग्रेवी को अच्छे से उबाल आने देते। देखिए अच्छे से उबाल आना चालू हो गए। अभी हम ढक्कन खोल लेते और ये जो मैंने फ़िश फ्राई करके रखा था, एक एक करके ग्रेवी के अंदर डाल देते। फिश को थोड़ा सा ग्रेवी के अंदर डीप कर देते। अभी वापस से ढक्कन से ढक के फिश को हम मीडियम फ्लेम में पाँच से सात मिनट तक पका लेंगे। चलिए पाँच मिनट हो गए, अभी हम ढक्कन खोल लेते। देखिए fish curry कितना अच्छे लग रहे, ग्रेवी भी थोड़ा सूख गए। अभी इसके अंदर डाल देते फ्रेश कटा हुआ थोड़ा सा धनिया पत्ता, एक चम्मच तक घी और थोड़ा सा गरम मसाला। अभी धीरे से ग्रेवी के साथ अच्छे से मिला देते।
मेरा tangra fish curry बनके तैयार हो गए। अभी हम गैस को बंद कर देते हैं। कढ़ाई को चूल्हा से उतर के नीचे रख देते हैं और एक बार ढक्कन से ढक के दो मिनट तक ऐसे ही रख देते हैं ताकि सब कुछ अच्छे से सेट हो जाए। चलिए दो मिनट हो गए, अभी हम ढक्कन खोल देते हैं। ये देखिए मेरा fish curry. अभी सर्व करने के लिए एक प्लेट ले लेते हैं। प्लेट के अंदर पहले फ़िश को रख देते हैं। अभी ग्रेवी भी डाल देते हैं प्लेट में। फ्रेंड्स, मैं एक बात आप लोगों को बोलना चाहती हूँ। macher jhal बोले तो जिसका ग्रेवी थोड़ा सूखा सूखा रहते हैं और macher jhol बोले तो जिसका ग्रेवी पतला रहते हैं। तो इसका ग्रेवी थोड़ा सूखा है, इसका मतलब ये macher jhal है। ऊपर से और एक बार थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते हैं। तो ये था मेरा आज का bengali fish curry टैंगरा माछेर झाल रेसिपी। आई होप कि मेरी recipe आप लोगों को अच्छी लगी। ये गर्मा गर्म राइस के साथ खाने में बहुत अच्छे लगते। जिन लोगों को फ़िश बहुत पसंद है उन लोगों को ये recipe ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो आप भी घर पे इस तरीके से बनाइए, खाइए और मुझे बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा। आज यहाँ पर मैं एंड करते हैं। मैं आगे भी आऊँगी आप लोगों के पास मेरा नया recipe लेके। तब तक के लिए आप खुश रहिए। Thank you so much.